नमस्कार, मैं हिमांशु मिश्रा, स्वागत है आपका prime tv में। देश में कोरोना वायरस संक्रमण के साथ में ही Black Fungus या फिर Mucormycosis भी जिसको कहा जा रहा है, बीमारी पैर पसार रही है। सीधे मस्तिष्क को प्रभावित करने वाली ये बीमारी अब देश के 26 राज्यों तक फैल चुकी है। जानकारी के मुताबिक पूरे देश में इस समय इसके लगभग 20,000 मरीज इलाज करवा रहे हैं तमाम अलग-अलग अस्पतालों में। लेकिन बड़ी समस्या इसके इलाज में इस्तेमाल होने वाले इंजेक्शन की कमी है। इसकी जो है कमी लगातार होती जा रही, कुल मांग के 10% के बराबर भी इंजेक्शन उपलब्ध नहीं है, ये बताया जा रहा है, ये जानकारी मिली है। पूरे देश में Black Fungus के करीब 20,000 मामले दर्ज किए जा चुके हैं, जिसमें से 1,000 से ज्यादा मामले अकेले उत्तर प्रदेश में हैं। उत्तर प्रदेश में Black Fungus के एक हजार उन्यासी मामले सामने आए हैं, 112 लोगों की जान भी जा चुकी है। प्रदेश में Black Fungus के संक्रमण के गंभीर हो जाने वाले चौवन मरीजों की आंखें तक निकालनी पड़ी हैं। वहीं कुछ मरीजों का ऑपरेशन करके उनका इलाज किया गया और उन्हें डिस्चार्ज कर दिया गया, लेकिन अभी तक दवाओं के सहारे किसी का सफल इलाज नहीं किया जा सका है। यह भी अपने आप में एक विडंबना है। बड़ी बात यह है कि Black Fungus की बीमारी में जिस इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जा रहा है वो लोगों को मिल ही नहीं पा रहा। इसी पर आज हम चर्चा करने वाले हैं और बातचीत करेंगे। डॉक्टर आदर्श हमारे साथ जुड़े हुए हैं, होम्योपैथी डॉक्टर हैं। बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर साहब आपका। आ, तो कुल मिलाकर जो तस्वीर हम Black Fungus को लेकर देख पा रहे हैं उस पर आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। और लगातार जो मरीज मिल रहे हैं उसके 1000 मरीज हम देख रहे हैं कि वो सिर्फ उत्तर प्रदेश से निकलकर सामने आए हैं। तो ऐसे में आ, बड़ी संख्या इन मरीजों की जो कि उत्तर प्रदेश से निकलकर सामने आए। इसका इलाज क्या है? जो एक दवाई आ, बताई जा रही है एम्फोटेरिसिन, वो कितनी कारगर है और Homeopathic में क्या इलाज है, आज हम डॉक्टर साहब से जानेंगे। डॉक्टर आदर्श, बहुत बहुत स्वागत है आपका। मैं आपके पास आना चाहूंगा और जानने की कोशिश यही रहेगी कि ये जो Black Fungus नई आफत हमारे ऊपर आ गई है, जिससे काफी संख्या में जो जितने मरीज आ रहे हैं जान भी गंवा रहे हैं बहुत सारे मरीज, और कोरोना से ज्यादा खतरनाक ये स्थिति बन रही है Black Fungus की। क्या बचाव है, किस तरह से फैल रहा है, क्या कुछ जानकारी अभी तक मिल पाई है?
जी नमस्कार, मैं डॉक्टर आदर्श त्रिपाठी बताना चाहूँगा कि जो ये Black Fungus की प्रॉब्लम आ रही है वो बेसिकली उन लोगों में देखने को मिल रही है जो पहले से जो है कोई ना कोई दवा का सेवन कर रहे थे, चाहे वो स्टेरॉयड के फॉर्म में हो, तो जो भी दवाओं का और वो किसी ना किसी बीमारी से ग्रसित थे लोग, उनमें जो है ये ज़्यादा बहुतायत देखने को मिल रही है। अगर हम बिना डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन के, या डॉक्टर्स भी बहुत से ऐसे हैं जो होम्यो अगर एलोपैथ ऐसे डॉक्टर्स होते हैं जिनको जो है steroids का प्रॉपरली जो है तरीका नहीं पता होता है, लेकिन गांव में बहुत से ऐसे लोग हैं जो उनको जो है खिलाते रहते हैं, इससे जो है उनके बॉडी में बहुत सी चीज़ों में प्रॉब्लम आ जाती है, जैसे किडनी में डायबिटीज़ की प्रॉब्लम्स बन जाती हैं। तो ये कहीं ना कहीं उस समय तो हमें तुरंत एग्जैक्ट रिलैक्स कर देती हैं, तुरंत रिस्पॉन्स दे देती हैं, और जो steroids होते हैं लाइफ सेविंग भी होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये आने वाले आगे समय में जो है ये किसी ना किसी रूप में हमारे बॉडी में प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हैं। तो इसलिए जो लोग बिना डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन के जो है धड़ल्ले से जो है स्टेरॉयड हो चाहे और मेडिसिन हो उनका इस्तेमाल करते रहते थे, उनमें ये प्रॉब्लम जो है ज़्यादा होता है देखने को मिल रही है, क्योंकि इससे बॉडी की जो है जो इम्यून सिस्टम होता है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है। और कोई भी डिजीज़ हो, चाहे वो हम बात कर रहे हैं कोरोना की या और भी ऐसी बहुत सी डिजीज़ हैं, वो जब हमारा बॉडी का जो है प्रतिरोधक क्षमता तंत्र जो है वो काफ़ी कमज़ोर होता है तो कोई भी बॉडी हमारे बॉडी की जो है इम्यूनिटी को जो है डिस्टर्ब कर देती है और वहाँ पे जाके अपना अटैक कर लेती है। तो सेम ऐसी स्थितियाँ जो है Black Fungus में देखने को मिल रही हैं। ये Black Fungus जो है आप कह सकते हो जिसको माइकोसिस कह रहे हैं, ये कहीं ना कहीं जो है जब हम इरेगुलर तरीके से, और ये बेसिकली जो है जिसको हम फफूंद बोलते हैं, फफूंद जानते तो सभी थे और बहुत प्राय हर जगह लकड़ी पे देखने को मिलती है, अचार पे, मुरब्बे पे, हर जगह आपको देखने को मिलती है। लेकिन ये अगर हम बात करें तो ह्यूमन बींग्स में जो है ये लगातार जो है steroids के इस्तेमाल से या मॉइस्चर जैसे होता है, जहाँ पे मॉइस्चर देखने को मिलेगा उन जगहों पे ये ज़्यादा देखने को मिल रही है।
नहीं, आप कह रहे हैं कि दवाओं की अनियमितता से, यानी कि डॉक्टर से प्रिस्क्राइब्ड जो दवाएं हैं उनका इस्तेमाल कम करके अपनी तरफ से मनमानी दवाइयां अगर खा रहे हैं, स्टेरॉइड ले रहे हैं तो फिर दिक्कतें हैं। लेकिन हम देखने में ये आया है कि जो अस्पताल में मरीज इलाज करवा रहे हैं कोरोना का, उनमें ज़्यादा Black Fungus के लक्षण देखे जा रहे हैं बजाय इसके कि होम आइसोलेशन में, क्योंकि वहां पर होम आइसोलेशन में भले आप मनमानी कर लें, लेकिन अस्पतालों में तो आप मनमानी नहीं कर सकते, वहां तो डॉक्टर जो प्रिस्क्राइब कर रहा है आपको वही दवाई खा रहे हैं आप।
देखिए, ये कोरोना की प्रॉब्लम जो है फर्स्ट टाइम इंडिया में आई, किसी को इसका कोई अंदाज़ा नहीं, और इस पे एक जो है जो हाइपोथेटिकल जो ट्रीटमेंट चल रहा है, हम कह सकते हैं कि अभी आप जैसे बता रहे हैं रेमडेसिविर लगाया गया, ये लगाया गया, उसके बाद एंटी थेरेपी दी गई, तो मतलब डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस, मतलब अभी भी इस पे जो है बहुत कारगर चीज़ें जो है नहीं इस्तेमाल, कोई आयुर्वेदिक में कर रहा है, कोई जो है अलग तरीके से ब्लड के थ्रू कर रहा है, तो कहीं ना कहीं ये कह सकते हो कि इस पे अभी सही डिसीजन जो है नहीं आ पाया है कि किसके द्वारा ये जो है सही हो सकता है। इसलिए जो है सब जो अपनी अपनी जो है तरीके से जो कर रहे हैं, किसी ने बताया ये भी, तो वो कहीं ना कहीं हमारी बॉडी के लिए हानिकारक होता है।
तो इसलिए जो है
नहीं, जैसे हम Black Fungus का जब जिक्र कर रहे हैं तो हम देख रहे हैं क्या आ, कोरोना से उपजा हुआ ही ये Black Fungus एक बीमारी है, या फिर इससे पहले भी क्या Black Fungus के मामले सामने आते रहे हैं?
जी
और इसके तो अब तमाम नाम भी हो गए, व्हाइट फंगस आ गया, येलो फंगस आ गया, इसमें क्या अंतर है?
येलो फंगस। देखिए, जो ये फंगस बेसिकली जो है हमारी बॉडी में ये आँख के पास जो है, जैसे किसी को भी जो है काफ़ी समय से साइनस रहा है, ठीक है, साइनस की वजह से उसकी नाक और नाक से जो है काले कलर का जो है पानी जैसा निकलने लगता है, आँख के पास जो है वहाँ पे एक साइन रेड कलर का दिखने लगता है।
हम्म हम्म हम्म
तो ये हमारी जो हार्ट होता है, हार्ट से एक आर्टरी जो ऑप्टिक नर्व होती है जो हमारी आँख में जाती है, तो उसमें क्या होता है मॉइस्चर जैसे आ जाता है। तो मॉइस्चर की वजह से, और मॉइस्चर क्यों, ये जो हम जो अनरेगुलर तरीके से steroids और सारी चीज़ों को प्रतिरोधी तंत्र को जो है कमज़ोर कर देती हैं, तो वो कहीं ना कहीं जब हमको मॉइस्चर ऐसा मिलता है तो वो जो है ग्रो करने लगता है और ये ब्लड के थ्रू जो है हमारी आईज कैपिलरीज जो होती हैं उनको जो है वहाँ पे स्वेलिंग जैसी आ जाती है और ब्लेंड कर देता है, मतलब वहाँ पे प्रॉपर सप्लाई नहीं हो पाती है और धीरे धीरे जो है इसके जो है माइसीलियम जो तंतु होते हैं छोटे छोटे माइसीलियम उनको बोलते हैं, और वो माइसीलियम धीरे धीरे जो होते हैं वो अपना एक ग्रुप जैसा कॉलोनी जैसी बना लेते हैं और वो कॉलोनी कहीं ना कहीं ब्लड की सप्लाई को बाधित कर देती है, स्वेलिंग आने लगती है।
हम्म हम्म हम्म
इस वजह से चाहे वो कोई भी पार्ट हो, आंख का पार्ट हो, उसको निकालना पड़ता है।
कुल मिला के ये जो Black Fungus है ये एलोपैथिक दवाओं का दुष्प्रभाव है।
बिल्कुल कह सकते हो, कहीं ना कहीं जैसे कोई भी चीज़ अगर आपके लिए बहुत तुरंत अगर कर रही है, कोई भी अगर कोई व्यक्ति जो हाई स्कूल में एडमिशन भी लेता है तो उसको एक साल लगता है पढ़ने के लिए, अगर ये दवा जो है तुरंत आपको क्विक रिस्पॉन्स करेगी तो वो कहीं ना कहीं आपके बॉडी पे इसका साइड इफेक्ट जरूर पड़ेगा, तो वो आगे चल के देखने को मिलता है।
हम्म हम्म तो बाबा रामदेव जो बात कह रहे थे, जो बाबा रामदेव कह रहे थे बात को, उसमें कहीं ना कहीं सच्चाई है फिर तो।
जी, बाबा रामदेव जी का जो है, लेकिन मॉडर्न पैथोलॉजी अगर मॉडर्न ट्रीटमेंट अगर नहीं किया जाएगा, अगर किसी को जो है मॉडर्न ट्रीटमेंट, ऐसा नहीं है मॉडर्न ट्रीटमेंट कारगर है और बहुत अच्छा है, लेकिन उस जगह पे है जहाँ पे उसको प्रॉपरली यूज़ करने की ज़रूरत है।
हम्म हम्म
ऐसा नहीं है मॉडर्न ट्रीटमेंट के द्वारा जो है लोग जो है जितनी भी, अगर हम सर्जिकल पार्ट की बात करें तो वो मॉडर्न ट्रीटमेंट के द्वारा ही उसको सही किया जा सकता है।
हम्म लेकिन ये कैसे पता चलेगा कि हमको कितनी दवाएं लेनी? मान लीजिए अगर डॉक्टर ने कोई प्रिस्क्राइब्ड दवा दी है और वो बाद में दुष्प्रभाव उसका पड़ता है, Black Fungus में वो कन्वर्ट हो जाती हैं चीज़ें, तो फिर कहीं ना कहीं अभी तक कोई इलाज तो ढूंढा नहीं जा सका है। जिसको जो इलाज जैसे सही हो जाए वो वैसे सही हो रहा है, तो Black Fungus भी उससे उपज रहा है। तो कहाँ पर ये जो रेखा है कि कब हमको इसको पार करना है कब नहीं करना है, क्या डॉक्टर्स भी जानते हैं इसको?
बिल्कुल सही कह रहे हैं। देखिए, कोई भी एमडी और एमएस जो बनता है वो उसको प्रॉपरली जो है स्टडी कराया जाता है कि कौन सी मेडिसिन कितनी मात्रा में लेनी है और उसके बॉडी वेट के अकॉर्डिंग कितना लेना है, तो उसके अकॉर्डिंग जो है वो प्रिस्क्राइब करता है।
हम्म हम्म हम्म
ऐसा नहीं होता है कि जो अभी Black Fungus की प्रॉब्लम आई तो उसके द्वारा हो रहा है। कहीं ना कहीं उन लोगों ने कभी पहले जो है गांव में जैसे बहुत से ऐसे लोग कह सकते हो अनहेल्थ वर्कर जो होते हैं, जो कह सकते हो कि एक तरह से जो है जो जो छोला छाप कह सकते हो, बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनको एक आइडिया नहीं होता, वो पहले से steroids का इस्तेमाल करा रहे हैं इतने धड़ल्ले से या ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करा रहे हैं, तो उन लोगों में भी ये देखने को मिल सकता है। ऐसा नहीं जो डॉक्टर्स हमारी हैं वो बहुत ही अपनी तरफ से जो है, क्योंकि साइंस में कह सकते हो हर एक चीज़ को बेसिकली जो है पहले जो है उसको एक्सपेरिमेंट किया जाता है, उसके बाद प्रूफ पाने के बाद ही उसको हम आगे प्रोसीड करते हैं।
लेकिन आ, हम देख रहे हैं जो इलाज अभी किया जा रहा है वो फर्स्ट वेव में भी किया जा रहा था, लेकिन Black Fungus के तब मामले निकलकर सामने नहीं आ रहे थे। क्या वजह है कि इस बार जो इलाज किया जा रहा है या फिर हम कह रहे हैं कि दवाएं जो दी जा रही हैं वो Black Fungus में लोगों को डाल रही हैं या फिर लोग इससे भी संक्रमित हो रहे हैं, बीमार हो रहे हैं, तो क्या इस बार इलाज में कोई आपने अलग सा पन देखा है जिससे कि Black Fungus उपज आया है? और ऑक्सीजन को लेकर ये कहा जा रहा है कि ये जो ऑक्सीजन है क्या इसकी वजह से तो दिक्कतें नहीं खड़ी हो रही हैं?
जी
जो हमने जो कॉमर्शियल हम यूज़ करते हैं ऑक्सीजन का, उसको अब हम मेडिकली यूज़ करने लगे हैं, तो उसका तो कोई असर नहीं है।
बिल्कुल ऑक्सीजन का उसका असर पड़ता है, क्योंकि उसमें जो है आपने देखा होगा कि एक उसमें जो है पाइप के थ्रू जो है एक ग्लास जैसा लगा होता है, उसमें थोड़ा सा वाटर होता है, उसमें एयर बबल्स दिखते हैं।
हम्म
तो जो उसमें वाटर हमें इस्तेमाल करना चाहिए वो डिस्टिल वाटर ही इस्तेमाल करना चाहिए, उसको जो है साफ कर लेना चाहिए प्रॉपरली, क्योंकि अगर किसी भी अनियमितता के कारण उसमें गंदा पानी अगर रहता है तो वो कहीं ना कहीं हमें बॉडी को मॉइस्चर देगा।
हम्म
और दूसरी चीज़ ये रही कि जैसे ऑक्सीजन सप्लाई लोगों ने किया, एक सिलेंडर लिया और उसको जो है दस लीटर पर खोल दिया, तो अगर दस लीटर पे अगर कोई ऑक्सीजन हमारी बॉडी में बहुत प्रॉपरली तरीके से नहीं, मतलब हमको एक लीटर पे खोलना है, उसको धीरे धीरे ऑक्सीजन उतना देना है कि कार्बन डाइऑक्साइड बाहर भी आ सके।
हम्म
मतलब इतनी ज़्यादा ऑक्सीजन दे दी कि बॉडी को मॉइस्चर इतना ज़्यादा मिल गया तो वो कहीं ना कहीं हानिकारक हो सकता है और उसके द्वारा भी देखने को मिल रहे हैं।
हम्म हम्म
और कहीं ना कहीं ये जो steroids जो है जो लोग इस्तेमाल कर रहे थे उनमें जो है ये प्रॉपरली जो है ज़्यादा देखने को मिल रहा है, जिनकी बॉडी की इम्यूनिटी कम थी उनमें जो है ये देखने को प्रॉपरली मिल रहा है। और कहीं ना कहीं ये ज़्यादा रहा कि हम लोगों ने दवाओं का, चाहे वो काढ़े का, इतना ज़्यादा इस्तेमाल किया है कि मतलब हम सेफ रहें, ज़्यादा सुरक्षित रहें। तो इसमें कहीं ना कहीं कोई आदमी सोचता है कि हाँ एक चम्मच अगर घी खाया जाए और धीरे धीरे एक किलो घी खाया जाए तो वो बॉडी में हेल्थ का काम करेगा, लेकिन अगर एक किलो घी एक साथ खा लेंगे तो कहीं ना कहीं नुकसान करेगा। तो सेम वैसे ही जो मेडिसिन होती हैं, बॉडी की इम्यूनिटी केवल एक दिन में नहीं डेवलप होती है, इसको डेवलप करने के लिए काफ़ी टाइम लगता है।
हम्म
तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें भी प्रभाव पड़ रही हैं। डॉक्टर्स भी कहीं ना कहीं जब उनको लगता है कि ये केस बिगड़ रहा है और हमारे अनकंट्रोल में हो रहा है, तो कहीं ना कहीं ज़्यादा दवाओं का जब इस्तेमाल कर देते हैं तो वो उसका साइड इफेक्ट दिख ही जाता होगा कहीं ना कहीं।
हम्म हम्म Black Fungus के लिए एक इंजेक्शन आ रहा है, कहा जा रहा है कि वो इंजेक्शन लेंगे तो Black Fungus पे वो फायदेमंद है, एम्फोटेरिसिन उसका नाम बताया जा रहा है। ये कितना कारगर है अभी तक आपकी नज़र में? हालांकि आप जो है Homeopathic से जुड़े हुए हैं, लेकिन अभी तक आपने क्या देखा है इस इंजेक्शन को लेकर? और अब जो है इसकी कमी होने लगी है एक बार फिर से, तो क्या इसका कोई दूसरा उपचार होम्योपैथ में है जिससे हम Black Fungus जैसी जो बीमारी है, जो विपदा खड़ी हो गई है, उससे बच पाए?
बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये जो फंगस है बेसिकली होता है जो है नमी मॉइस्चर की वजह से आता है, और ये जो इंजेक्शन बनाया गया है ये बॉडी के उस पार्ट में जो है जब जैसे लगाया जाता है तो उस पार्ट की जो जितनी भी नमी है, जो माइसीलियम ग्रो कर रहे होते हैं, उनके तंतुओं को जो है क्या करता है, ब्रेकडाउन कर देता है और उसके द्वारा जो है व्यक्ति जो है सुरक्षित हो जाता है।
हम्म।
लेकिन ये अगर आज कमी आ रही है तो कहीं ना कहीं बहुत से जैसे मार्केट में आता है तो जो बाहुबली लोग होते हैं जिनके पास पैसा है वो लोग क्या करते हैं, इसको ब्लैक में कहीं ना कहीं अपने लिए रख लेते हैं। जैसे अभी ये हुआ था कि लोगों ने जो है ऑक्सीजन सिलेंडर हायर कर लिया था, लोगों के यहाँ पाँच पाँच छः छः सिलेंडर जो है पाए गए, वेंटिलेटर जो है व्यवस्था कर लिया, तो मतलब उन्होंने सोचा केवल मैं डॉक्टर को हायर करूंगा और सारी जो है हमारे पास व्यवस्थाएं हैं, तो वो कहीं ना कहीं जैसे रेमडेसिविर था जो इसकी काफ़ी ज़्यादा जो है डिमांड जो आई और उस मार्केट से गायब हो गया, फिर लोकल आने लगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो वैसे ही क्या है कि बहुत से लोगों ने इस इंजेक्शन को जैसे उन लोगों को ज़रूरत था जिन लोगों को ज़रूरत था उनको नहीं मिल पाया, और लोगों ने पहले से हायर करके एक एक दो दो वायल जो है खरीद के रख लिए, वो कहीं ना कहीं मार्केट में शॉर्टेज दिखाई पड़ रही है।
हम्म।
<coughs> अगर हम Homeopathy की बात करें तो इसमें पहले भी फंगस का इलाज हुआ करता था और आज भी हमारी Homeopathic में जो है इसका जो है सुचारू रूप से इलाज है।
Homeopathy को लेकर
तो इसमें एसिड कार्ब जो है एक मेडिसिन है एसिड कार्ब, अगर इसको जो है 20-20 बूंद मदर टिंचर को 20-20 बूंद सुबह दोपहर शाम 3 बार लिया जाए तो ये काफ़ी ज़्यादा जो है कारगर है।
हम्म। हम्म।
दूसरी दवा जो है एक आपने सुना होगा आर्सेनिक अल्प, तो जहां पे रेडनेस जैसा स्टार्टिंग होती है और लगता है स्किन में जो है कि Black Fungus के सिम्टम्स दिखाई पड़ रहे हैं, तो वहां पे अगर आर्सेनिक का इस्तेमाल किया जाए फाइव फाइव ड्रॉप्स का थर्टी पावर में, तो वो भी काफ़ी जो है कारगर है।
हम्म।
और तीसरी मेडिसिन है थ्यूजा, थ्यूजा ऑक्सीडेंटलिस जो है, थ्यूजा जो है वो बहुत ही कारगर जो है मेडिसिन है, वो स्किन पे जो Black Fungus है इसको डिस्ट्रॉय करती है और काफ़ी ज़्यादा जो है उसे हमें निजात देती है।
जो आपने दवाइयों का नाम लिया है, जिन दवाइयों को आप बता रहे हैं, वो शुरुआती दौर में काम करेंगी या फिर अगर कंडीशन अगर सीरियस हो जाती है Black Fungus को लेकर और ये नौबत आ रही है कि उस व्यक्ति का वो पार्ट निकालना पड़ेगा, बहुत सारे लोगों के आंख तक निकालनी पड़ी है, वहां पर भी कारगर हो गए?
देखिए ये दवा जो है जैसे ही हमें सिम्टम्स, साइन एंड सिम्टम्स उसके दिखाई पड़ेंगे वैसे ही हमें ये दवा लेनी है।
हम्म।
अगर उस पर जो है ये काफ़ी हद तक ग्रो कर गया है तो उस चीज़ को रोका जा सकता है उसी लेवल पे, लेकिन अगर वो सर्जिकल उसमें चेंज हो गया है तो सर्जरी ही उसका उपाय है।
हम्म। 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 तो कुल मिलाकर जो दवाइयां हैं वो पहले से हम लें और लोगों को इसकी जानकारी हो, ये ज़्यादा बेहतर है।
जी बिल्कुल सही कह रहे हैं।
हम्म।
अगर जो है ऐसी कुछ जो है सिम्टम्स दिखाई पड़ते हैं, जैसे आ, नाक से जो है ब्लैक कलर का पानी आ रहा है, नाक के चारों तरफ जो है यहाँ पे स्वेलिंग दिख रही है, आँख के पास में रेडनेस दिख रही है, या कुछ ऐसे साइन एंड सिम्टम्स, आधे हेडेक जो है आधे साइड में हो रहा है, ऑक्सीजन जैसे आप जो है चलते हैं तो ऑक्सीजन लेने में जो है कैपेसिटी हो रही है, मुंह से जो है कहीं भी कहीं क्या होता है खून आने लगता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस टाइप के साइन एंड सिम्टम्स अगर दिखाई पड़ते हैं तो कहीं ना कहीं वो उस चीज़ को आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि Black Fungus के सिम्टम्स हो सकते हैं।
अच्छा, Black Fungus के अलावा भी हमने देखा व्हाइट फंगस का नाम सुना, येलो फंगस का नाम सुना। ये जो फंगस अलग-अलग टाइप के अलग-अलग कलर के बताए जा रहे हैं, इसमें क्या कोई अंतर है या फिर सिर्फ ये नाम इधर-उधर कर दिए गए हैं?
देखिए, व्हाइट फंगस के बारे में कहा जा रहा है कि ये बच्चों के लिए घातक हो सकता है, क्योंकि बच्चों ये मतलब क्या होता है बेसिकली जो है इनके जो माइसीलियम होते हैं उनमें एक पिगमेंटेशन होता है, एक कलर होता है, जिसकी वजह से इनको आइडेंटिफाई किया जाता है, जिसमें ब्लैक होता है कलर का होते हैं माइसीलियम, वो ब्लैक होते हैं, व्हाइट में व्हाइट होता है, येलो में येलो कलर का होता है।
हम्म। हम्म।
तो बेसिकली
इसके अलावा भी क्या कोई है जिसको जो है फंगस के साथ जोड़ा जाए, ब्लैक वाइट येलो के अलावा भी कोई है?
जी फंगस तो काफ़ी तरह के होते हैं, हम लोग पढ़ते थे तो काफ़ी तरह के होते हैं। वो जो है कभी-कभी जो है फंगस जो है अगर दूसरे सहवासी की तरह रहता है तो उसको लाइकेन आपने नाम सुना होगा, सिम्बायोसिस रिलेशनशिप में वर्क करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये बेसिकली जो है कई टाइप के होते हैं, लेकिन ये जो ह्यूमन में प्रभावी जो हो रहे हैं वो यही जो है तीन तरह के अभी देखने को मिल रहे हैं, जिसके द्वारा जो है हमारे साइंस टीम जो है उस पर अध्ययन कर रही है, क्योंकि उन्होंने देखा कि जो ये वाइट फंगस है वो बेसिकली जो है उन लोगों में जब बच्चों में जो है आने के चांसेस हो सकते हैं, अभी जो है कंफर्म नहीं है लेकिन होने के चांसेस बताए जा रहे हैं कि अगर ये थर्ड लहर आती है तो जैसे इस समय युवकों में जो है ये जो है Black Fungus देखने को मिल रहा है, वैसे बच्चों में जो है ये व्हाइट फंगस जो है देखने को मिल सकता है।
हम्म। व्हाइट फंगस। हम्म, और येलो फंगस को लेकर क्या जानकारी अभी तक?
येलो फंगस के बारे में अभी जो है कोई पुख्ता जानकारी नहीं है। बेसिकली जो है इस पे जो है रिसर्चेज चल रही हैं कि ये जो है इसके बाद अगर जो है कोई और लहर आती है तो ये कहीं ना कहीं उन लोगों में कोई एक्सेप्शनल जो लोग होंगे उनमें ये देखने को मिलेगा।
हम्म। हम्म। अच्छा, आपने कहा कि Black Fungus का इलाज जो है Homeopathic में है, तो क्या इससे पहले भी Black Fungus के मामले देखे गए हैं और उन पर क्या प्रभाव रहा और वो उनकी शुरुआत कहाँ से हुई?
जी।
जैसे कि यहाँ पे हम कोरोना का जो इलाज उसको लेकर जो एक्स्ट्रा हम लोग दवाई खा रहे हैं, मेडिसिन ले रहे हैं, शायद उसका ये रिएक्शन है, या फिर जो हम ऑक्सीजन सही नहीं दे पा रहे हैं उसका रिएक्शन है। इससे पहले जो Black Fungus के मामले सामने आए हैं उसमें क्या रीजन रहा Black Fungus का?
देखिए, कई चीज़ें हो सकती हैं, जैसे जो एग्रीकल्चर लोग होते हैं, ये जो क्या होते हैं बहुत एक छोटे-छोटे स्पोर्ट्स होते हैं। ये स्पोर्ट्स क्या होते हैं हमारे नोज़ल के थ्रू या नाक के थ्रू कर सकते हो, या कहीं पे घाव जैसे हो जाता है, कट फिट जाता है वहाँ के थ्रू जो है, या जो है हमारे मुंह के थ्रू जब हमारी बॉडी में इंजेक्ट हो जाते हैं और उसको बॉडी का मॉइस्चर मिल जाता है तो वहाँ पे वो ग्रो कर जाते हैं। तो बेसिकली अगर किसी को जो है इन तीनों जगहों पे जो है मास्क का इस्तेमाल करना है, कहीं पे कट जाता है तो उसको हमें साबुन से धुलना है, कोई भी स्पोर्ट्स इसका जो है अंदर ना जाने पाए।
और ये पहले भी जो है ट्रीट किए जाते थे, Homeopathic में ऐसी मेडिसिन पहले से भी आती थी। अगर हम आज कोरोना की बात कर रहे हैं, मुझे याद है आज भी जो है जो इंटर बायोलॉजी की बुक हुआ करती थी उसमें रमेश, डॉक्टर रमेश गुप्ता ने बहुत पहले कोरोना के बारे में जिक्र किया था। मतलब एक वहाँ पे थोड़ा छोटा सा लिखा हुआ है, लेकिन कोरोना को उन्होंने बहुत पहले आइडेंटिफाई किया था। लेकिन आज जब वो देखा गया,
ये कोरोना के नाम से ही या फिर कुछ और नाम या फिर कुछ और संकेत दे रहे थे वो?
नहीं, कोरोना, कोरोना के बारे में जो है उन्होंने कोरोना वायरस को डिस्क्राइब किया था, थोड़ा सा हल्का सा ब्रीफ में किया गया था।
हम्म। हम्म।
लेकिन वो आज जो मतलब तो ऐसा नहीं कि बहुत सी चीज़ें हैं जो लोगों ने, जैसे पहले पुष्पक विमान चलते थे, आज जो हवाई जहाज चल रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें जो बहुत पहले के दूरदर्शी लोग हुआ करते थे वो उन चीज़ों के बारे में काफ़ी ज़्यादा गहराई से सोचते थे और उसको जो है उन्होंने डिस्क्राइब भी किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वैसे ही ये Black Fungus कोई नई चीज़ नहीं है, ये कहीं ना कहीं जो है अनियमितता, अनियमितता कह सकते हो कि हमारे बॉडी में जो आज जो है बहुत ज़्यादा तरी मात्रा में जो हमने steroids और बहुत ज़्यादा दवाएं इस्तेमाल किया है, बहुत ज़्यादा काढ़ा इस्तेमाल किया, तो मतलब अनियमितता जो कह सकते हो ये देखने को मिल रही है। और ये जब एक कहने का मतलब बहुत ग्रुप में देख रहे हैं हम, मतलब ये चीज़ हाईलाइटेड है।
हम्म।
बहुत से ऐसे केसेस होते हैं हो के चले जाते हैं, लेकिन वो चीज़ें हाईलाइटेड नहीं होती हैं।
क्या कोरोना जिस तरह से फैल रहा है कि हम अगर संपर्क में आए दो लोग तो कोरोना एक दूसरे को फैल सकता है, Black Fungus के साथ भी ऐसा ही है या फिर ये इंडिविजुअल तौर पर लापरवाहियों से या फिर ज़्यादा दवाइयों से ही फैल रहा है, इंडिविजुअल को फैल रहा है? आप किसी के संपर्क में आते हैं अगर Black Fungus वाले मरीज के तो आपको नहीं हो सकता है, क्या कोई ऐसी जानकारी?
देखिए बिल्कुल सही कह रहे हैं, ये तभी फैल सकता है जब इसके स्पोर्स, स्पोर्स का मतलब बहुत छोटे-छोटे से स्पोर्स होते हैं जो कहीं ना कहीं आप जैसे जा रहे होते हैं और कोई आपके सामने चादर झाड़ देता है, आप छींकने लगते हैं।
हम्म। हम्म।
क्यों? क्योंकि कोई फॉरेन पार्टिकल हमारे नाक के थ्रू या मुंह के थ्रू हमारी बॉडी में इंजेक्ट होना चाह रहा है।
हम्म।
तो ये जितने भी हमारे बॉडी के कह सकते हो सेंसरी पार्ट होते हैं वो पहले उसको रिजेक्ट करते हैं कि हमें ये हमारे बॉडी का पार्टिकल नहीं है, हमको इसको रिस्पेक्ट मतलब रिजेक्ट कर देना है।
हम्म। हम्म।
तो जब कोई भी बाहर का फॉरेन पार्टिकल हमारी बॉडी में इंजेक्ट होता है तो वो जो है हमारी बॉडी उससे जो है रिएक्ट करती है और उसको निकालने की कोशिश करती है। अगर कोई फंगस से ग्रसित व्यक्ति है और वो छींकता है किसी व्यक्ति के सामने तो उसके फैलने के चांसेस हो सकते हैं, मतलब क्योंकि ये एयरबॉर्न के थ्रू जो है चांसेस होते हैं।
हम्म।
और ऐसे अगर बात करें छूने से या दूर से वो करने से, ऐसे चांसेस नहीं हो सकते हैं।
हम्म। हम्म। सामान्य तौर पर हम देख रहे हैं कि ज़्यादा मरीज इसमें आ, मौत के मुंह में चले जा रहे हैं, Black Fungus जिनको हो रहा है, या फिर अपना जो बॉडी पार्ट है, आंख है या फिर कुछ भी जगह है उसको निकालना पड़ रहा है। आ, इन चीज़ों को रोकने के लिए क्या कोई जागरूकता की ज़रूरत है कि Black Fungus हम तक ना पहुंचे? इसके लिए क्या आखिरकार आम व्यक्ति कर सकता है?
देखिए, ये बहुत ज़रूरी है।
और क्या एक सवाल ये भी कि क्या कोरोना का जो इलाज करा रहे हैं, अभी तक तो उन्हीं लोगों में देखने को मिला है जो लोग कोरोना का इलाज करा रहे हैं, क्या कोरोना का इलाज जो लोग नहीं करा रहे हैं, जिनको कोरोना नहीं है, उन तक भी Black Fungus पहुंच सकता है क्या?
जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। जो लोग कोरोना का इलाज करा रहे हैं और या जो लोगों ने करा चुके हैं और या बहुत से जो लोग हैं वो इस स्टेज से गुजर रहे हैं, उन लोगों को इससे नहीं गुजरना पड़े।
हम्म।
तो इसके लिए देखिए, जिन लोगों ने अनियमितता तरीके से जो है दवाओं का इस्तेमाल किया है वो कहीं ना कहीं साइड इफेक्ट देखने को मिल रहा है। लेकिन बस इससे अगर किसी को भी बचाव करना है तो हमें जो है कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा। जैसे अगर ऑक्सीजन सिलेंडर का इस्तेमाल करते हैं तो ऑक्सीजन में जिसमें जो है वाटर भरा जाता है वहाँ पे वो डिस्टिल वाटर ही होना चाहिए और वो साफ़ होना चाहिए, क्योंकि वो कहीं ना कहीं अगर गंदा पानी है तो वो हमारी नाक के थ्रू जाता है, पाइप के थ्रू, और वो जो है वहाँ पे फंगस ग्रो मॉइस्चर के थ्रू करने की कोशिश करता है।
हम्म।
हमें जो है जो एग्रीकल्चर लैंड है वहाँ पे अगर जाते हैं, वहाँ पे धूल वूल के कण जो है हमारी नाक में जाते हैं, फूलों के पास जो है वहाँ से कण जो है कोई भी हमारी नाक के थ्रू जाते हैं, कहीं पे कट जाता है तो हमको उसको धुलना है और खेतों में इन सब जगहों पे जो है नहीं जाना है,
बेसिकली जो औद्योगिक क्षेत्र में लोग काम कर रहे हैं उनको भी सावधानी बरतने की जरूरत है।
सावधानी बरतने की बिल्कुल ज़रूरत है।
और ये जो शुगर के पेशेंट्स हैं जिनको मधुमेह है, वो कितना ध्यान रखें और उनके लिए कितना घातक ये Black Fungus?
उनके लिए तो काफ़ी ज़्यादा हद तक घातक हो सकता है, क्योंकि उनकी बॉडी में जो इंसुलिन है, लगातार इंसुलिन का सेवन कर रहे हैं या जो है कोई steroids ले रहे हैं या मेडिसिन्स ले रहे हैं, वो कहीं ना कहीं उनकी बॉडी की ऑलरेडी पहले से इम्यूनिटी इतनी वीक है, तो इसलिए अगर उनको कहीं ना कहीं ये चांसेस ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं, यहाँ पे ज़्यादा केसेस उन लोगों में देखने को मिले जिनको पहले से कोई ना कोई बीमारी ग्रसित थे, चाहे वो लंग्स की हो, चाहे किडनी से रिलेटेड हो, चाहे वो इंसुलिन से या ब्लड शुगर से रिलेटेड हो, उन लोगों में ये ज़्यादा देखने को मिला। तो उन लोगों को काफ़ी ज़्यादा हद तक सतर्क रहना है, उनको प्रॉपरली डॉक्टर की देखरेख में रहना है कि किस मात्रा में हमें इंसुलिन का सेवन करना है, किस समय कौन सी मेडिसिन करना है, और जो हमें आहार दिया जा रहा है वो पौष्टिक है कि नहीं है, और क्या खाना है और क्या नहीं खाना है, इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है। और हमें बाहर जाना है तो ऐसी जगहों पे नहीं जाना है जहां पे कोई स्पोर्ट्स ऐसे हों जो हमारे नाक के थ्रू, तो इसके लिए मास्क का जो है प्रॉपरली जो है यूज़ करना है, और कहीं पे अगर कट जाता है तो उसको हमें साबुन से धुलना है, कोई भी उसमें लापरवाही नहीं करना है, और डेटॉल से धुलने के बाद ही जो है उसको साफ करके पट्टी बांधना है उस पर।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर आदर्श जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। तो कुल मिलाकर जो परिस्थितियां हैं Black Fungus को लेकर वो घातक हैं। बीस हजार से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं, एक हजार से ज्यादा मामले सिर्फ उत्तर प्रदेश में हैं। तो अपनी सावधानी अपने हाथ में है और डॉक्टर साहब ने जो भी जागरूकता के लिए आपको चीजें बताई हैं उसको लगातार फॉलो करता रह, करते रहना है। कोरोना से भी खुद को बचाना है, क्योंकि हम जब कोरोना से खुद को बचा पाएंगे तो ये देश के लिए बड़ा योगदान दे पाएंगे। फिलहाल के लिए इस चर्चा में इतना ही। नमस्कार।